हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 20 जुलाई से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf download करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी pdf download कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रेन बेस्ड इंटेलिजेंस टेस्ट किसकी सहायता से बनाया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, IIT Kanpur की सहायता से। अगला क्वेश्चन है, देश में नौसेना के लिए पहली रिमोट कंट्रोल मशीन गन बनाई गई है जो समुद्र में कितने किलोमीटर तक मार करेगी? तो ये करेगी 1.7 किलोमीटर तक मार, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट होगा। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के Last 6 Months की जो pdf हमने तैयार की है वो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी गई है वहां से प्राप्त कर सकते हैं। और इस pdf की जो फीस रखी गई है वो मात्र 21 रुपये इसकी फीस रखी गई है। और इस pdf में जनवरी से लेकर के जून 2021 के उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के जितने भी क्वेश्चन हैं वो सभी इसमें विस्तार पूर्वक बताए गए हैं। और दोस्तों, जब आप इसे डाउनलोड करेंगे तो ये आपकी ईमेल पर पहुंच जाती है, तो वहां से आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने उत्तर प्रदेश के जेवर में एक हवाई अड्डे के विकास के लिए नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के साथ एक शेयर धारक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Zurich airport international AG. अगला क्वेश्चन है, भारत ने वर्ष 2023-24 तक पेट्रोल के साथ कितने प्रतिशत एथेनॉल ब्लेंडिंग का लक्ष्य रखा है? तो ये रखा है 20% का। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार जुलाई 2021 में उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में नई फसल की याद में कई क्षेत्रों में मनाया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, हरेला। अगला क्वेश्चन है, किसने घोषणा की है कि देश की सीमा पर जल्द ही एक ड्रोन रोधी स्वदेशी प्रणाली तैनात की जाएगी? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Amit Shah. अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रीय कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए स्थापित किए जा रहे नए क्वाड ग्रुप में अमेरिका, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के साथ कौन सा देश शामिल है? तो ये शामिल है उज्बेकिस्तान, यानी ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका ने भारत में किसे M H sixty R multi role दो हेलीकॉप्टर सौंपे हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, भारतीय नौसेना को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा सरकार केंद्र सरकार से किस शहर में सांस्कृतिक केंद्र स्थापित करने की सैद्धांतिक मंजूरी मिल गई है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, कुरुक्षेत्र। अब दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, कराटे की विश्व स्तरीय अंतर्राष्ट्रीय कांता प्रतियोगिता में भारत किस स्थान पर रहा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, पहले स्थान पर। कराटे की विश्व स्तरीय अंतर्राष्ट्रीय कांता प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, इसमें भारत को प्रथम स्थान मिला है। इसमें इत्र नगरी कन्नौज के योगेंद्र शर्मा, नाम ध्यान रखना है योगेंद्र शर्मा ने स्वर्ण पदक जीतकर पूरे देश का मान बढ़ाया, जबकि देवाशीष ने रजत पदक और ध्रुव ने कांस्य पदक जीतकर नाम रोशन किया। 10 व 11 जुलाई 2021 को international sports and karate federation of India द्वारा वर्चुअल इंटरनेशनल कराटे कांता प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, जिसमें भारत, बांग्लादेश, नेपाल, वियतनाम, उज्बेकिस्तान के खिलाड़ियों ने प्रतिभाग किया था और इसमें भारत जो है वो पहले स्थान पर रहा, दूसरे स्थान पर नेपाल, तीसरे स्थान पर वियतनाम और चौथे स्थान पर बांग्लादेश और पांचवें स्थान पर उज्बेकिस्तान रहा। तो यहाँ पर आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश के जो कन्नौज के निवासी योगेंद्र शर्मा हैं, उन्होंने इस प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतकर देश का नाम रोशन किया। और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं योगेंद्र शर्मा और ये हैं देवाशीष और ध्रुव। अब दोस्तों ये जो प्रतियोगिता है कराटे कांता प्रतियोगिता, इसका आयोजन वर्चुअली किया गया था, यानी इसमें जो खिलाड़ी हैं उन्होंने कांता वीडियो बना करके निर्णायक मंडल को भेजी थी और उसके बाद निर्णायक मंडल ने परिणाम घोषित किया था, जिसमें भारत को पहला स्थान मिला है। और स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो ये जीता है योगेंद्र शर्मा ने। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक खेलों में खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए यूपी में टोक्यो ओलंपिक जागरूकता रिले का आयोजन कब से शुरू होगा? तो ये शुरू होगा 23 जुलाई से, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होगा। खूब खेलो खूब बढ़ो मिशन को लेकर यूपी में खिलाड़ियों को आगे बढ़ाने वाली राज्य सरकार नई पहल करने जा रही है। टोक्यो ओलंपिक खेलों में यूपी से भाग लेने जा रहे 10 खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने और जनता की शुभकामनाएं उनको दिलाने के लिए टोक्यो ओलंपिक जागरूकता रिले का आयोजन किया है। यह रिले 18 मंडलों और 51 जनपदों में 23 जुलाई से लेकर के 4 अगस्त तक आयोजित किया जाएगा। और ये जो ओलंपिक जागरूकता रिले है ये रामपुर से शुरू होकर के 3625 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए विभिन्न जिलों से होते हुए 4 अगस्त को लखनऊ में पहुंचेगी और यहां पर उसका समापन कार्यक्रम होगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश सरकार जो है वो टोक्यो ओलंपिक में खेलों में जो यूपी से भाग लिया है खिलाड़ियों ने, 10 खिलाड़ियों ने, तो उनको प्रोत्साहित करने और जनता की शुभकामनाएं उनको दिलाने के लिए टोक्यो ओलंपिक जागरूकता रैली का आयोजन कर रही है। और ये कब से कब तक होगा तो ध्यान रखना है 23 जुलाई से लेकर के 4 अगस्त तक इस टोक्यो ओलंपिक जागरूकता रैली का आयोजन किया जाएगा। अब दोस्तों ओलंपिक में जो उत्तर प्रदेश से 10 खिलाड़ी भाग ले रहे हैं तो वो कौन-कौन से खिलाड़ी हैं तो उनका नाम आपको ध्यान रखना है। तो एथलेटिक्स में मेरठ की सुश्री प्रियंका गोस्वामी, सुश्री अनु रानी, सीमा पुनिया और चंदौली के शिवपाल सिंह हैं। शूटिंग में अगर देखा जाए तो मेरठ के सौरभ चौधरी, बुलंदशहर के मेराज अहमद खान भाग लेंगे और बॉक्सिंग में बुलंदशहर के सतीश कुमार, रोइंग में बुलंदशहर के अरविंद सिंह और हॉकी में मेरठ की सुश्री वंदना कटारिया और वाराणसी के ललित कुमार उपाध्याय भाग लेंगे। तो ये वो 10 खिलाड़ी हैं जो टोक्यो ओलंपिक में उत्तर प्रदेश से भाग ले रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, सरकार ने किसानों को उनकी वांछित भाषा में सही समय पर सही जानकारी प्राप्त करने की सुविधा के लिए निम्नलिखित में से कौन सा डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, किसान सारथी। देश के किसानों को खेती और फसल से जुड़ी जानकारी मुहैया कराने के लिए केंद्र सरकार ने डिजिटल प्लेटफॉर्म किसान सारथी लॉन्च किया है। इसके जरिए किसानों को आसान भाषा में सही समय पर सही जानकारी प्राप्त करने की सुविधा मिलेगी। इसके साथ ही किसान इस प्लेटफॉर्म के जरिए फसल और सब्जियों को सही तरीके से बेच सकेंगे। डिजिटल प्लेटफॉर्म किसान सारथी के माध्यम से किसान कृषि विज्ञान केंद्र से संबंधित वैज्ञानिकों से सीधे कृषि के क्षेत्र में व्यक्तिगत सलाह भी ले सकते हैं। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो केंद्र सरकार है वो किसानों के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म किसान सारथी जो है वो लॉन्च कर रही है। और ये जो प्लेटफॉर्म है किसान सारथी, इसका उद्देश्य क्या है तो देश के किसानों को खेती और फसल से जुड़ी जानकारी मुहैया कराने के उद्देश्य से इसको लॉन्च किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, भारत के जयनगर से किस देश के कुर्था के बीच 18 जुलाई को रेलगाड़ी परिचालन का सफल परीक्षण किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Nepal. Bharat के जयनगर से नेपाल के कुर्था के बीच 18 जुलाई 2021 को रेलगाड़ी परिचालन का सफल परीक्षण किया गया। दोनों देशों के बीच साढ़े चौंतीस किलोमीटर लंबा यह रेलखंड पहला रेल संपर्क है। यह बिहार में मधुबनी जिले के जयनगर को नेपाल के महोत्तरी जिले के कुर्था को जोड़ेगा। इसकी लागत कितनी है तो 619 करोड़ रुपए इसकी लागत है। जयनगर कुर्था रेल संपर्क भारत नेपाल मित्रता रेल परियोजना के तहत IRCON इरकोन बना रहा है।
तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि भारत और नेपाल के बीच ये पहला रेलखंड है जो कि कितने किलोमीटर लंबा होगा, तो साढ़े चौंतीस किलोमीटर यह लंबा होगा। और ये कहाँ से कहाँ तक का होगा, तो भारत के जयनगर से नेपाल के कुर्था के बीच ये रेल संपर्क होगा। अब दोस्तों ये जो रेल संपर्क है ये भारत और नेपाल के बीच होगा। तो नेपाल के बारे में जानते हैं, तो नेपाल की राजधानी है काठमांडू। नेपाल के राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी और नेपाल के जो प्रधानमंत्री हैं वो हैं शेर बहादुर देउबा और नेपाल की करेंसी है नेपाली रुपया। अब दोस्तों अगर भारतीय रेल की बात करें तो भारतीय रेल से संबंधित क्वेश्चन कई बार एग्जाम्स में पूछे गए हैं, तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भारतीय रेल से संबंधित हम देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है कि जो भारतीय रेल है ये विश्व का सबसे बड़ा चौथा रेल नेटवर्क है। कौन सा है? ये विश्व का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। अगर पहले स्थान की बात की जाए तो कौन सा है, तो अमेरिका पहले स्थान पर है, रूस दूसरे स्थान पर है, चीन तीसरे स्थान पर है और हमारा भारत ये चौथे स्थान पर है रेल नेटवर्क के मामले में। दूसरा क्वेश्चन आपको याद रखना है कि भारत में सबसे पहले जो रेल की शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी, तो ध्यान रखना है 16 अप्रैल। कब हुई थी? 16 अप्रैल 1853 को जो है मुंबई से थाने के बीच सबसे पहले भारत में रेल की शुरुआत हुई थी। 16 अप्रैल 1853 को मुंबई से थाने के बीच। और दोस्तों ये जो रास्ता था ये कितना था, तो ये 34 किलोमीटर लंबा ये रेल मार्ग था। और एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है कि सबसे पहली जो रेल भारत में चली थी वो किसके शासनकाल में चली थी, तो लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में ये प्रारंभ हुई थी, ये भी ध्यान रखना है। और दोस्तों ये जो ट्रेन चली थी 16 अप्रैल 1853 को मुंबई से थाने के बीच, उस ट्रेन का नाम क्या था, तो भारत की सबसे पहली जो ट्रेन थी उसका नाम था ब्लैक ब्यूटी। क्या नाम था? ब्लैक ब्यूटी उसका नाम था। तो ये नाम भी आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत में सबसे पहली जो विद्युत रेल है वो कब चली, तो ध्यान रखना है विद्युत रेल चली है 3 फरवरी। कब चली है? 3 फरवरी 1925 को। और ये कहां से कहां तक चली थी, तो मुंबई से लेकर के कुर्ला के बीच ये चलाई गई थी। और ये जो विद्युत रेल थी इसका नाम क्या था, तो इसका नाम था डेक्कन क्वीन। क्या नाम था? डेक्कन क्वीन इसका नाम था। और दोस्तों कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है कि भारतीय रेल का पितामह किसे कहा जाता है, तो लॉर्ड डलहौजी को भारतीय रेल का पितामह कहा जाता है। और हर वर्ष 16 अप्रैल को रेल दिवस मनाया जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, 16 अप्रैल को जो है रेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। और दोस्तों प्रथम रेल बजट जो है वो किसने पेश किया था, तो ध्यान रखना है जॉन मथाई ने। किसने? जॉन मथाई ने प्रथम रेल बजट जो है वो पेश किया था। तो ये सारे क्वेश्चन जो है भारतीय रेलवे से संबंधित आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और एग्जाम्स में पूछे भी जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की पुलिस ने पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट की शुरुआत की है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Kerala. Kerala police ने पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट की शुरुआत की है। इस प्रोजेक्ट का मकसद सार्वजनिक, निजी एवं डिजिटल क्षेत्र में महिलाओं की सुरक्षा करना है। इसके अलावा दहेज संबंधी मुद्दों पर धमकी एवं सार्वजनिक जगहों पर महिलाओं के अपमान को रोकना है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जो पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट है इसकी शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है, तो ये की है केरल सरकार ने। और दोस्तों इस प्रोजेक्ट की शुरुआत जो है मुख्यमंत्री पिनरई विजयन ने उन वाहनों को हरी झंडी दिखाकर की जो इस अभियान में शामिल अधिकारियों को सौंपे जाएंगे। महिला सुरक्षा अभियान के लिए सरकार ने 10 कार, 40 दोपहिया वाहन और 20 साइकिल दी हैं। और ये जो पिंक प्रोटेक्शन है ये दहेज उत्पीड़न, साइबर धमकी और सार्वजनिक स्थानों पर महिलाओं पर अत्याचार को रोकने से संबंधित अभियान है। तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो पिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट है इसकी शुरुआत किसने की है, तो केरल सरकार ने। अब यहाँ पर केरल की बात है तो केरल के बारे में जानते हैं। ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर हैं पिनरई विजयन और केरल के गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। और केरल में जो राज्यसभा सीटों की संख्या है वो कितनी है, तो ध्यान रखना है राज्यसभा सीटों की संख्या यहाँ पे 20 और लोकसभा सीटों की संख्या यहाँ पे 9। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने जुलाई 2021 में 74वें कान फिल्म समारोह में सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र के लिए ओएल डी और गोल्डन आई पुरस्कार जीता? तो ये जीता है a night of knowing nothing, यानी ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट होगा। मुंबई में स्थित फिल्म निर्माता और निर्देशक पायल कपाड़िया की a night of knowing nothing ने 17 जुलाई 2021 को 74वें कान फिल्म समारोह में सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र के लिए ओएल डी और यानी गोल्डन आई पुरस्कार जीता। भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान की पूर्व छात्रा कपाड़िया के वृत्तचित्र and what is the summer saying 2018 और last mango before the monsoon जैसी फिल्मों के लिए भी उसको श्रेय दिया जाता है। तो दोस्तों अभी हाल ही में जो 74वें कान फिल्म समारोह हुआ है उसमें सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र के लिए ओएल डी और जो पुरस्कार है वो किसने जीता है, तो पायल कपाड़िया की a night of knowing nothing जो फिल्म है उसे ओएल डी और पुरस्कार से नवाजा गया है। अगला क्वेश्चन है, तेलंगाना सरकार ने अनुसूचित जाति के सशक्तिकरण के लिए निम्नलिखित में से किस कार्यक्रम की घोषणा की है? तो ये की है तेलंगाना दलित बंधु प्रोजेक्ट के नाम से, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट होगा। तेलंगाना सरकार ने अनुसूचित जाति के सशक्तिकरण के लिए तेलंगाना दलित बंधु प्रोजेक्ट की घोषणा की है। इस प्रोजेक्ट के लिए इस वित्त वर्ष में 1000 करोड़ रुपए की धनराशि निर्धारित की गई है।
हुजूराबाद से इसकी शुरुआत की जाएगी। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि तेलंगाना सरकार ने अनुसूचित जाति के सशक्तिकरण के लिए एक प्रोजेक्ट की घोषणा की है। उस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? तो तेलंगाना दलित बंधु प्रोजेक्ट जो है उसका नाम है। अगला क्वेश्चन है, किस देश के शोधकर्ताओं ने 3001 किलोमीटर से अधिक लंबी दूरी के प्रसारण में 319 टेराबाइट प्रति सेकंड पर विश्व की सबसे तेज इंटरनेट स्पीड का नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Japan. Japan में शोधकर्ताओं ने 3001 किलोमीटर से अधिक लंबी दूरी के प्रसारण में 319 टेराबाइट्स यानी टीबी प्रति सेकंड पर विश्व की सबसे तेज इंटरनेट स्पीड का नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है। यह यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ लंदन के शोधकर्ताओं द्वारा रखे गए विश्व में सबसे तेज इंटरनेट स्पीड के पिछले रिकॉर्ड से लगभग 2 गुना है। और जो पिछला रिकॉर्ड था वो कितना था? तो एक सौ अठहत्तर टीबी पर सेकंड पिछला रिकॉर्ड था। एक टेराबाइट का अर्थ क्या होता है? 1000 गीगाबाइट। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कई जगह देखने को मिल सकता है कि एक टीबी में 1024 जीबी होते हैं और कहीं देखने को मिल सकता है कि एक टीबी में 1000 जीबी होता है। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि 1000 जो 24 जीबी होता है वो होता है बाइनरी में, बाइनरी में होता है, और जो 1000 जीबी होता है ये होता है डेसिमल में। तो यहाँ पर आपको ये दोनों कंडीशन याद रखनी है कि एक टीबी में 1024 जो जीबी होता है वो होता है बाइनरी में, और एक टीबी में जो 1000 जीबी होता है वो होता है डेसिमल में। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जापान में जो है विश्व की सबसे तेज इंटरनेट स्पीड का नया विश्व रिकॉर्ड बनाया गया, और ये कितना बनाया गया? तो 319 टेराबाइट प्रति सेकंड जो है स्पीड ये यहाँ पर आंकी गई। अब दोस्तों जापान की यहाँ पर बात है तो जापान की राजधानी क्या है? तो टोक्यो जापान की राजधानी है। जापान के जो प्रधानमंत्री हैं वो हैं योशिहिदे सुगा, और जापान की जो मुद्रा है वो है जापानीज येन। अगला क्वेश्चन है, इको पर्यटन के क्षेत्र में बोटिंग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस राज्य ने 100 स्थानों में बोटिंग शुरू करने की योजना बनाई है? तो ये बनाई है उड़ीसा सरकार ने। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होगा। इको पर्यटन के क्षेत्र में बोटिंग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से उड़ीसा ने 100 स्थानों में बोटिंग शुरू करने की योजना बनाई है। इसे दिसंबर से शुरू किया जाएगा। उड़ीसा सरकार बोटिंग और वाटर स्पोर्ट्स के माध्यम से पर्यटन को बढ़ावा देना चाहती है। बोटिंग के लिए राज्य की महानदी, ब्राह्मणी, इंद्रावती, सुवर्णरेखा और वसुंधरा इत्यादि नदियों पर विचार किया जा रहा है। इसके अलावा चिल्का झील और हीराकुंड बांध में भी बोटिंग के लिए सरकार की सूची में शामिल है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि इको पर्यटन के क्षेत्र में बोटिंग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से उड़ीसा ने 100 स्थानों में बोटिंग शुरू करने की योजना बनाई है, और इसे कब से शुरू किया जाएगा? तो दिसंबर से इसे शुरू किया जाएगा। अब यहाँ पर उड़ीसा की बात है तो उड़ीसा के बारे में जानते हैं।
ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक और उड़ीसा के गवर्नर हैं गणेशी लाल। और उड़ीसा में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो ध्यान रखना है 21 लोकसभा सीटों की संख्या है और राज्यसभा सीटों की संख्या यहाँ पर 10। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के किस जिले में एक लेमरू हाथी अभ्यारण्य प्रस्तावित किया गया था? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Korba. Chhattisgarh में एक लेमरू हाथी अभ्यारण्य प्रस्तावित किया गया था। राज्य के वन एवं पर्यावरण विभाग ने प्रधान मुख्य वन संरक्षक को प्रस्तावित रिजर्व का क्षेत्रफल उन्नीस सौ पचानवे वर्ग किलोमीटर से काटकर 450 वर्ग किलोमीटर करने के लिए एक प्रस्तुति देने को कहा है। कोरबा जिले में अभ्यारण्य का प्रस्ताव 2005 में विधानसभा द्वारा पारित किया गया था और 2007 में केंद्रीय मंजूरी मिली थी। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि छत्तीसगढ़ में एक लेमरू हाथी अभ्यारण्य जो है वो प्रस्तावित किया गया है। कहां पर? तो कोरबा जिले में। तो दोस्तों ये थे 20 जुलाई से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था, होने वाले टोक्यो पैरालंपिक में हिस्सा लेने वाले देश के पहले आईएएस अधिकारी कौन होंगे? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर बी था, सुहास एल वाई, और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन, किस राज्य ने किसानों के लिए मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना शुरू करने की घोषणा की है? इसका ऑप्शन नंबर ए है झारखंड, बी है पश्चिम बंगाल, सी है राजस्थान और डी है बिहार। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.